Hello everyone, welcome to my channel. So आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें मैं आपको अपने एक थ्रिलिंग मैच की हाइलाइट्स दिखाने वाला हूँ। तो अभी मैं ये ग्राउंड ही जा रहा था और ये आज की पिच है जिस पे हम मैच खेलने वाले हैं। बहुत ही अच्छी पिच थी batting के लिए, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अभी हम शुरू में थोड़ा वार्म अप के लिए फ़ुटबॉल खेल रहे थे, आप देख सकते हैं। तो इससे बॉडी ज़रा वार्म अप हो जाती है और जो फीट है वो भी मूवमेंट में आ जाती है। तो आज का जो मैच है वो मैं आपको अभी से बता रहा हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा आपको मज़ा आएगा देख के। और उसकी वीडियो भी बड़ी अच्छी तरह बनी हुई है क्योंकि वो कैमरा लगा हुआ था उससे ही बनी है, तो आपको बड़ा मज़ा आएगा देख के। तो उसके बाद टॉस हो गया था, टॉस हम हार गए थे और हमें बॉलिंग मिली थी पहले। तो ये भी हमारे बॉलर जो हैं बॉलिंग कर रहे थे, मैं आपको नज़र आ रहा हूँ कीपिंग पे, मैं अभी इस वक्त कीपिंग कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं शुरू में बॉल जो है वो काफ़ी स्विंग हो रहा था, मतलब काफ़ी नहीं लेकिन थोड़ा बहुत स्विंग बॉल हो रहा था क्योंकि पिच जो है सुबह थोड़ी मॉइस्ट होती है तो इस वजह से बॉल उस पर स्विंग होता है। ये भी आप देख सकते हैं, लाइन गलत थी लेकिन बॉल स्विंग काफ़ी हुआ है। और ये हमने अपील की थी लेकिन ये बैट लगा है, साफ नज़र आ रहा है बैट लगा है। मैंने बॉलर को यही कहा था कि बैट लगा है तो आउट नहीं है। और हमारे बॉलर्स ने जो है वो काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, ये भी आप देख सकते हैं। एक विकेट हमें मिली, विकेट्स हमें मिलती रहीं एंड तक, अगली टीम जो है वो स्कोर भी करती रही साथ साथ, लेकिन विकेट्स हमें रेगुलर इंटरवल्स पे मिलती रहीं। और ये अभी डेथ ओवर शुरू हो गए थे, डेथ ओवर में हमारे बॉलर्स ने बहुत अच्छी बॉलिंग की थी, आप देख सकते हैं पक्के यॉर्कर जो है वो मार रहा था बॉलर, और बीच बीच में बाउंसर भी मार रहे थे ताकि बैट्समैन एक बॉल के लिए तैयार ना हो। और ये थी इनिंग की लास्ट बॉल। तो दूसरी टीम थी उन्होंने 158 स्कोर किया था, तो हमें 159 का टारगेट था इन 20 ओवर्स। तो ये इसके साथ लास्ट बॉल थी, ये इनिंग्स फिनिश हो गई थी पहली इनिंग्स, तो हमें 159 का टारगेट था। मैं अपनी टीम की परफॉर्मेंस से बहुत ही खुश था क्योंकि हमने एक अच्छी batting पिच पे उनको 158 पे रिस्ट्रिक्ट कर दिया था। और फिर थी हमारी batting की बारी, तो मैंने अपनी इनिंग की स्टार्ट ही पहले चौके से किया, पहली बॉल पे ही मैंने चौका मार दिया था, तो इससे मुझे बड़ी अच्छी फील आई थी कि आज मैं अच्छा स्कोर करूँगा। और दूसरी बॉल आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्विंग हुई थी और मैं चेज़ करने चला गया था, मैंने ये गलती की थी। तो उसके बाद जो अगली बॉल हुई वो मैंने चेज़ नहीं की है। जब भी आप बॉल स्विंग हो रहा हो आपको अपने बॉक्स में खेलना होता है, अगर आप चेज़ करने जाएंगे तो आप आउट हो जाएंगे उस पर। तो हमने यही सोचा था, मैं और मेरे साथ जो ओपनर आया था, कि हम थोड़ा टाइम लेंगे, सेट हो जाएंगे, क्योंकि स्कोर इतना कोई बड़ा नहीं है जो हमने चेज़ करना है। अगर हम सेट हो जाएंगे और फिर अगली टीम पे स्कोर करेंगे तो उन पे काफ़ी प्रेशर आ जाएगा, अगर उनको पावर प्ले में विकेट्स नहीं मिलेगी तो उन पे काफ़ी प्रेशर आ जाएगा। तो अभी हम उसी प्लान के हिसाब से खेल रहे थे।
तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ड्राइव लगा था, लेकिन फील्डर के हाथ में चला गया था, नहीं तो चौका हो जाना था ये भी। और ये फिर मैंने ये एक चौका मारा बड़ा अच्छा कट पे मुझे बॉल जब भी मिलता तो मैं इसको कभी भी लीव नहीं करता, मैं हमेशा इसको मारता हूँ चौका। और फिर ये बॉलर ने अच्छा कमबैक किया था बाउंसर के साथ। और फिर ये भी मैंने बाहर मुझे बॉल मिला था तो मैंने इसको कट मारा था और चौका मिल गया था मुझे। और साथ साथ हम सिंगल भी ले रहे थे ताकि जो हमारा एंड है वो ब्लॉक ना हो, स्ट्राइक रोटेट होता रहे ताकि अगली टीम पे प्रेशर डलता रहे। और ये बॉल आप देखें बहुत ही वाइल्ड बॉल हुआ था, बहुत अजीब सा बॉल हुआ था, काफ़ी ज़्यादा बाउंस हो गया था और हमें चौका मिल गया था वाइड बॉल का इस पर। इस वक्त पावर प्ले के एंड पे हमारा स्कोर हो गया था 41 विद नो विकेट्स डाउन। तो जो हमारा प्लान था हम उस हिसाब से बिल्कुल सही जा रहे थे। और उसके बाद ये बॉलर आए थे जिसने बड़ा परेशान किया था हमें, क्योंकि काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे थे, जगह से अच्छा स्विंग कर रहे थे और लाइन लेंथ भी बहुत अच्छी थी। तो उसके बाद ये बाहर ग्राउंड के बाहर किसी ने आग लगा दी थी तो उसकी वजह से काफ़ी धुआं आ गया था ग्राउंड में, तो इस वजह से हमें रुकना पड़ा था। तो फिर मैच दोबारा स्टार्ट हो गया था, जब हवा चली तो धुआं उड़ गया, तो फिर मैच दोबारा स्टार्ट हो गया था और हमने बड़ा वही प्लान के हिसाब से हम खेल रहे थे। तो ये बॉल आप देखें, ये बॉल जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट बॉल है, अगली बॉल से रिलेटेड बॉल है। तो इस बॉल पे देखें आप, इजी सिंगल था लेकिन बैट्समैन ने नो की कॉल की, तो उस वजह से उसके दिमाग में आ गया कि मैंने गलत कॉल कर दिया और रन मिस कर दिया। तो इस अफेक्ट की वजह से अगली बॉल पे फिर उसने मुझे नो कह दिया, लेकिन नो कह के उसको लगा कि फिर उसने गलत सिंगल मिस कर दिया, तो वो उधर से ही दोबारा येस कह के भागने लग गया। लेकिन तब तक मैं वापस मुड़ चुका था, तो मैं रन उस वक्त नहीं ले सकता था, इसलिए मैंने उसको नो कह दिया। लेकिन वो ज़्यादा आगे आ चुका था, इसलिए वो वापस अपनी क्रीज़ पे नहीं पहुंच चुका और ये बड़ा ही एक क्रूशल जो है वो रन आउट हो गया। तो इस विकेट के गिरने से हमारी टीम पे प्रेशर आ गया था, जिसकी वजह से हमारा जो है स्कोर बीच में काफ़ी स्लो हो गया था। क्योंकि जब भी आपको पता है नया बैट्समैन batting करने आता है तो उसको टाइम लगता है सेट होने में। तो मैं तो हर बॉल पे सिंगल लेके दूसरे एंड पे चला जाता था, लेकिन दूसरा बैट्समैन जो है उसको टाइम लगता है सेट होने में, तो वो इस वजह से डॉट बॉल्स कर रहा था। तो हमारा स्कोर जो है वो इस वक्त काफ़ी रुक गया था, हमारा दस ओवर में स्कोर हो गया था सिक्सटी एट। तो आप देख सकते हैं आठ में हमारा सिक्सटी था और दो ओवर में हमारा सिर्फ आठ स्कोर आया था, जो कि हमारे रन रेट रन रेट से पीछे था। इस वक्त हमारा रिक्वायर्ड रन रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो गया था, नाइन से ऊपर चला गया था। और ये आप देख सकते हैं बीच में हमें एक एक्स्ट्रा बाउंड्री मिल गई थी ओवर थ्रो की। तो मैं वही अपनी कोशिश कर रहा था कि सिंगल्स में लेता रहूँ, लेकिन बीच बीच में डॉट बॉल्स भी हो रही थी और बीच में एक और बाउंड्री आ जाती थी, जिसकी वजह से हमें फिर सपोर्ट मिल जाती, रन रेट हमारा फिर सही हो जाता था। हर रन चेज़ में आपको एक बॉलर ज़रूर ढूंढना पड़ता है जिसको आपने टारगेट करना हो, जिसका अपने ओवर में बाउंड्रीज लेनी हो, ताकि जो दूसरे ओवर आपने बुरे खेले हैं वो आपके कवर हो जाएं। तो आपको वो हमेशा ढूंढना पड़ता है बॉलर जिसमें आप जो आपको आसान लग रहा हो सबसे, आप उसी को टारगेट करते हैं हमेशा।
और ये बॉल आप देख सकते हैं, बॉलर ने काफ़ी लूज़ की थी, फुल टॉस दिया था, तो मैंने इसको बाउंड्री में कन्वर्ट कर लिया। तो आपको यही हमेशा करना पड़ता है कि जो आपको लूज़ बॉल मिले उसको आपने नहीं छोड़ना, हमेशा बाउंड्री में उसको कन्वर्ट करना है। तो इस सिंगल के साथ मैंने अपनी 50 जो है वो कंप्लीट कर ली थी। लेकिन मैं इस वक्त यही सोच रहा था कि मुझे सिर्फ एंड तक खड़े रहना है, चाहे मैं स्कोर ज़्यादा ना भी करूं, अगर मैं एंड तक खड़ा रहूँगा तो हमारी टीम जो है वो मैच जीत जाएगी। इस मैच की हमारे लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए थी क्योंकि ये जो आप दूसरी टीम देख रहे हैं जिसके अगेंस्ट हमारा मैच हो रहा है, ये हमारी से सीनियर टीम है, हमारे से एक लेवल ऊपर की टीम है। इसके सारे बॉलर्स ही काफ़ी अच्छे हैं, 135 140 की पेस है इनकी। तो इस वजह से हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंस थी कि अगर अगर हम इनके ख़िलाफ़ मैच जीत सकते तो हम बड़ी एक अचीवमेंट है हमारे लिए वो। तो इस वक्त हमारा स्कोर 98 हो गया था 14 ओवर्स में, हमें चाहिए था 61 इन 36 बॉल्स 6 ओवर्स में। तो अभी जो मेरे साथ बैट्समैन था वो कम्प्लीटली सेट हो गया था, तो वो काफ़ी बाउंड्रीज़ मार रहा था इस वक्त, जिससे हमें काफ़ी सपोर्ट मिली और हमारा स्कोर जो है वो काफ़ी अच्छा हो गया था। मैं जो है वो उसको सिंगल लेके दे रहा था क्योंकि मेरा यही टारगेट था कि मैं एंड तक खड़ा रहूँगा और जो दूसरा है मेरे साथ वो अग्रेसर होगा, वो हिटिंग करता रहेगा ताकि हमारा स्कोर जो है वो चलता रहे। तो ये वो शॉट थी जिस पे वो दूसरा जो मेरे साथ बैट्समैन था और वो आउट हो गया और इस वक्त हमारी टीम पे बहुत प्रेशर आ गया था
क्योंकि इस वक्त हमें चाहिए थे 9 रन इन 9 बॉल्स।
और नया बैट्समैन आया था तो उसने 2-3 डॉट्स कर दिए थे। ये मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए पहला डॉट और ये फिर दूसरा दोबारा डॉट, तो 2 बॉल डॉट हो गए थे, 7 बॉल्स पे 9 रन रह गए थे और मैं ऑफ स्ट्राइक था इसलिए मैं कुछ कर नहीं सकता था। तो ये चौका आ गया था आखिरी बॉल के ओवर की आखिरी बॉल पे चौका आ गया था, जिसका हमें बड़ा फ़ायदा हो गया। तो आखिरी ओवर में फिर हमें चाहिए थे एक ओवर में 5 रन, क्योंकि 9 रन चाहिए थे, 9 में से चौका आ गया तो अब 5 रह गए थे। तो सारे दूसरी टीम वाले इकट्ठे हो गए थे, वो सोच रहे थे ओवर किसने कराना है और क्या फील्डिंग लेनी है। तो मैं भी अपना टाइम ले रहा था, मैं अब स्ट्राइक पे था तो मैं अपना टाइम ले रहा था, सोच रहा था कि मैं क्या करूँगा। तो इस वक्त मैच बहुत ही इंटेंस हो चुका था क्योंकि वो चाह रहे थे कि ये हमारे से ना जीत सके क्योंकि ये हमारी जूनियर टीम है, तो ये हमें हराएंगे तो हमारी इज़्ज़त का क्या होगा, इसलिए उन पे इस वक्त ज़्यादा प्रेशर था। और ये फर्स्ट बॉल हुई, बॉलर ने काफ़ी अच्छा यॉर्कर मारने की ट्राई की थी लेकिन लो फुल टॉस हो गया था तो मेरे से सही हिट नहीं लग, लग सकी, लेकिन सिंगल मैंने उस बॉल पे ले लिया था। तो 5 बॉल पे 4 स्कोर चाहिए था, दूसरा बैट्समैन स्ट्राइक पे था और ये उसने हिट मारी, फुल टॉस मिला था और ये गैप में बॉल गया। मैं पहले रन के लिए तेज़ भागा, फिर दूसरे रन के लिए ज़्यादा तेज़ भागा और फिर ये इस वक्त हमें पता लगा कि बॉल चौके के लिए चला गया। तो हम बड़े खुश थे क्योंकि ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट मैच एक हमने जीत लिया था, बड़ा हमारे लिए बड़ी अचीवमेंट थी एक, इसलिए हम सारे बड़े खुश थे। और बाहर भी जो देख रहे थे लोग, क्राउड हमारा जो इससे भी जूनियर टीम थी वो सारा सारे बैठ के मैच देख रहे थे, तो वो भी बड़े खुश हो गए थे। मैच ख़त्म होने के बाद सर ने मुझे मैन ऑफ़ द मैच का अवार्ड भी दिया था, जिससे मैं बड़ा खुश हुआ था और मेरे लिए बड़ी एक अचीवमेंट थी। तो इसी के साथ आज की वीडियो को एंड करते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो please give a like and subscribe and thank you for watching this video.